नमस्ते फ्रेंड्स, मैं सीमा स्वागत करती हूँ आपका अपने चैनल में। तो आज मैं बनाऊँगी व्रत वाला aloo ka halwa और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है, इसलिए आप तो इन नवरात्रों ज़रूर बनाएँ। और व्रत में क्यों, आप तो बिना व्रत के भी खाएँ, इसे ये आपको बहुत पसंद आएगा। वीडियो आप पूरा देखना, बिल्कुल भी स्किप मत करना। अगर आपको ये पसंद आए ना aloo ka halwa तो एक लाइक ज़रूर कर देना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। चलिए तो फिर बनाते हैं aloo ka halwa. और इस हलवे को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर चार आलू बॉईल कर लिए हैं, पहले से छील लिया है इन्हें और अच्छे से मैश करके ले लिया है। इन सारे आलूओं को अब हम कढ़ाई में डाल देंगे और घी के साथ में हम इन्हें पकाएंगे, क्योंकि पहले से मैंने एक चम्मच घी डाल दिया था कढ़ाई में, वो अच्छे से गर्म हो गया। तो बस अब सारे आलूओं को डालेंगे और अच्छे से इन्हें पकाएंगे हम घी के साथ में। इन आलूओं को ऐसे ही चलाते हुए हम 10 से 12 मिनट के करीब तो भून लेंगे। इन आलूओं को हम जितना ज़्यादा भूनते हैं ना, उतना ही इनका फ्लेवर और निखर के आता है। मेरे चैनल पर आलू के हलवे की पहले से recipe है, खुरचन आलू के हलवे की, वो वाला भी बहुत टेस्टी हलवा लगता है। आप तो एक बार उसे भी जाकर देखना, मेरे चैनल पर शॉर्ट वीडियो में है, तो आप ज़रूर देखना और उसका स्वाद तो आप कभी भूल भी नहीं पाओगे। किसी को खिलाओगे ना तो वो पहचान नहीं पाएगा ये किस चीज़ का हलवा है, वो इतना अच्छा लगता है। और इस हलवे को आप व्रत में क्यों, इसे तो आप कभी भी बनाकर खा सकते हैं। जब भी आपका मीठा खाने का मन करे ना, उसी समय खाएं इसको बना के। इन आलूओं को पकाते हुए मुझे 12 मिनट के करीब हो गए हैं। ये देखिए घी हमारा साइडों से सेपरेट होने लगा है, तो अब गैस को हम थोड़ा धीमा कर देंगे। पहले से मैंने इन्हें मीडियम फ्लेम पर पकाया था। मैंने मीडियम साइज के चार आलू लिए थे, तो उनके लिए मैं यहाँ डेढ़ सौ ग्राम करीब शुगर डाल रही हूँ। आलू के हलवे में थोड़ा मीठा ज़्यादा ही अच्छा लगता है, अगर थोड़ा हम कम डालते हैं ना तो वो वाला टेस्ट नहीं आता, इसलिए इनमें मैंने थोड़ी ज़्यादा ही शुगर रखी है। अब शुगर को हम अच्छे से आलूओं के साथ में मिला लेंगे। इस हलवे को हम पाँच से छः मिनट के करीब और पका लेंगे, क्योंकि हमारी जो शुगर है ना, हम आलूओं में डालते हैं तो वो अपना पानी छोड़ती है, इसलिए सारा पानी सूख जाए उसका, उतनी देर हम और पका लेंगे और हमारी शुगर अच्छे से पक जाए। आलू के हलवे में हमने ना ही किसी फूड कलर का इस्तेमाल किया, ना ही केसर का। इसे आज हम घर पे बना रहे हैं ना, तो बिल्कुल नेचुरल तरीके से बना के तैयार करेंगे। और हमारे हलवे में थोड़ी सी एक ऊपर से साइन सी आ जाए और इसका टेस्ट बढ़े, इसलिए हम एक चम्मच और घी का इस्तेमाल कर रहे हैं इसमें। घी को अच्छे से मिला लेंगे हमारे सारे हलवे में। मैंने इसमें किसी भी ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल नहीं किया। आप इसमें काजू का, बादाम का, पिस्ते का, किशमिश का, जो ड्राई फ्रूट्स आपको पसंद हो उसका इस्तेमाल यहीं पे कर सकते हैं। हलवे को मुझे पकाते हुए पाँच से छः मिनट हो गए हैं, तो बस गैस को यहीं बंद कर देंगे। हमारी शुगर भी अच्छे से घुल मिल गई और पक भी गई है, तो गैस को बंद करेंगे यहीं पे हम।
हमारा हलवा बनकर तैयार है तो चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। मैं इस हलवे को थोड़े से किशमिश और बादाम से गार्निश कर रही हूँ तो देखने में ये बहुत ज़्यादा अच्छा लग रहा है। अगर आपको मेरे आलू के हलवे की recipe पसंद आए ना तो पहले आप इसे बनाकर ज़रूर देखना, फिर मेरी वीडियो को like करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल बिल्कुल मत भूलना। Thank you.
Deep within.